हेलो गाइस, आज हम इस वीडियो में जानेंगे इंडियन कोस्ट गार्ड में नाविक जीडी और यांत्रिक की वैकेंसी एक्टिवेट किया गया था। इसके जो एडमिट कार्ड है वो एक्टिवेट हो चुकी है। अगर आप लोगों ने इसमें आवेदन किया है तो इसकी जो एडमिट कार्ड है अवेलेबल हो चुकी है। किस प्रकार से आपको एडमिट कार्ड चेक करना है इसके बारे में हम आपको यहाँ पे प्रोसेस दिखाएंगे। ये वैकेंसी था, इस वैकेंसी को अगर आपने अप्लाई किया होगा तो 6 जून 2024 को ये फॉर्म अप्लाई हुआ। इसकी लास्ट डेट 10 जुलाई 2024 था। इसकी एग्ज़ाम जो डेट है वो निर्धारित हो चुकी है। एग्ज़ाम सिटी आपका 12 नवंबर 2024 से ही एक्टिवेट हो चुका था। फिलहाल हमारी जो एडमिट कार्ड है वो जारी हुई है। इसमें एक नियम बताया गया है कि अगर आपकी जो एडमिट कार्ड है जिस डेट को एग्ज़ाम रहेगा उस डेट से 3 या 4 दिन पहले आपकी एडमिट कार्ड जारी होगी। इसमें जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए तीन सौ रुपीज़ पेमेंट करना था। आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना है, इसका लिंक हम आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। चाहे तो आप गूगल में ये लिंक सर्च कर सकते हैं, इसका लिंक भी हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको दिया ही है। अब यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले गाइस आपको यहाँ पे ईमेल एड्रेस लिखनी है, इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड लिखना है। अगर आपका एडमिट कार्ड जारी हो चुका होगा तो आपको मेल पे भी मैसेज मिल जाएगा। ये देखिए इंडियन कोस्ट गार्ड, इसकी जो एडमिट कार्ड 2025 की तटरक्षक, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको जानकारी मिलेगा कि आपकी जो एडमिट कार्ड है वो अवेलेबल हो चुकी है। आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में मेंशन की जाएंगी ये जानकारी। एडमिट कार्ड आपके मेल आईडी पर भी मिल जाएगा। यहाँ से आप चाहे तो डाउनलोड करके आप प्रिंट आउट ले सकते हैं, चाहे तो आपको यहाँ पे आना है। यदि आपका मेल आईडी नहीं काम कर रहा है तो आप यहाँ पे आइए, यहाँ पे अपने मेल आईडी को और पासवर्ड को लिखिए। अब बहुत से लोग पासवर्ड भूल भी जाते हैं तो पासवर्ड यहाँ से दोबारा से प्राप्त कर सकते हैं। सबसे ईजी आपको तरीका मैं बता रहा हूँ, अगर आपका मेल आईडी एक्टिव है, आपको मेल आईडी पर इनके द्वारा मैसेज मिलता है, वही मेल आईडी पर आप चेक कीजिए, आपका यहाँ पे एडमिट कार्ड शो कराया जाएगा। आप इस पर क्लिक करेंगे, ये आपका देखिए एडमिट कार्ड कुछ इस प्रकार से आपको दिखाया जाएगा। तो ये अगर आपको प्रोसेस आ रही है या आपको ये ऑप्शंस मिल रहा है तो आप इससे आसानी से एडमिट कार्ड को चेक करेंगे। जिनको ये नहीं मिल रहा है, ये मेल नहीं मिला है या आपको ऐसा ऑप्शंस नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पे आके अपने एडमिट कार्ड को चेक करेंगे। पासवर्ड आपको यहाँ से फॉरगेट करना है। तो चलिए यहाँ पे हम दिखाते हैं आपको, मेल आईडी और पासवर्ड मेंशन कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पे कैप्चा मिलेगा, आपको इस बॉक्स में लिखनी है और यहाँ लॉगिन के ऑप्शन को क्लिक करना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार से आपके सामने ये पेज मिलेगा। यहाँ पे आपकी डिटेल्स दिखाया जाएगा, किस डेट में एग्जाम है और कहाँ पे एग्जाम है, ये सारा इन्फॉर्मेशन डिटेल्स आपको मिलेगा। कंप्लीट एडमिट कार्ड चेक करने के लिए आपको नीचे करनी है। यहाँ पे आपको एक बॉक्स मिलता है, आपको इसे एक्सेप्ट करनी है। बगल में आपको डाउनलोड करने का एक ऑप्शन मिल जाता है, प्रोविजनली ई एडमिट कार्ड, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा, ऑटोमेटिक ये डाउनलोड होगा आपके कंप्यूटर में या लैपटॉप में। इसके बाद हम इसे ओपन करके आपको दिखाते हैं। कुछ इस प्रकार से ये आपकी एडमिट कार्ड शो होगी, जो कि मैंने आपको मेल आईडी के द्वारा दिखाया था। यहाँ पे देखिए provisionally e admit card stage first दिखाया जा रहा है और आपका नाम, यहाँ पे हॉल टिकट नंबर और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर, यहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ, किस कैटेगरी के लिए आपका voter ID card, no mark, ये सब कुछ डिटेल्स आपको यहाँ पे दिखाया जा रहा है।
यहाँ पे आपको एक फ़ोटो चिपकानी है, आपका फ़ोटो क्रॉस सिग्नेचर के साथ होनी चाहिए, सेल्फ अटेस्टेड। जो आपने यहाँ पे फोटो दिया है वही चिपका सकते हैं, या तो आपका प्रेजेंट टाइम का फोटो है इससे मैच होती है तो वो फोटो आप इसमें चिपका सकते हैं। यहाँ पे एग्जामिनेशन डिटेल्स आपको मिलेगा। 23 नवंबर 2024 सैटरडे को एग्जाम है, शिफ्ट बी वन की एग्जाम है, रिपोर्टिंग टाइम ग्यारह पंद्रह है और क्लोजिंग जो टाइम है ग्यारह पैंतालीस है। आपका एग्जाम स्टार्ट होगा एक बजे से और दो पंद्रह पे ये एग्जाम कंप्लीट हो जाएगा। तो सभी का एग्जाम डेट और जो टाइम है वो अलग अलग रहेगा और जिनका यहाँ पे मैच होती है वो अपने एग्जाम को इस डेट को जाकर कंप्लीट करेंगे। कहाँ पे एग्जाम देने जाना है वो भी जानकारी आपको यहाँ पे मिलेगा। यहाँ देख सकते हैं इस पते पे आपको जाके एग्जाम देना है। यहाँ पे near HDFC bank landmark बताया जा रहा है, इस पते पे आपको एग्जाम देने जाना है। ये ध्यान दीजिएगा, एग्जाम देने जाइएगा, सभी का एड्रेस अलग अलग रहता है एग्जाम सेंटर, तो आपका जहाँ पे भी एग्जामिनेशन सेंटर है वहाँ पे जाके आप विजिट करके एग्जाम को कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद नीचे यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स मेंशन की गई हैं कि इस एग्जाम में शामिल होने के लिए आपको क्या क्या चीज़ लेकर जानी है, तो आपको इसे रीड आउट करनी है। इसके बाद आप एग्जाम में शामिल हो सकते हैं। कौन सी चीज़ आप लेकर जाएंगे, कौन सी चीज़ आप नहीं लेकर जाएंगे, यहाँ पे आपको not allowed और अलाउड का ऑप्शन भी दिया गया है। तो आप इसे हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में डिटेल्स मेंशन की गई हैं, सो आप इसे पढ़ भी सकते हैं। ये जानकारी आपके मेल आईडी में भी दिया जाएगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो इसमें बताया गया है कि कृपया इसमें शामिल होने के लिए अपना एडमिट कार्ड लेकर जाएंगे और दो पासपोर्ट साइज का रंगीन आपको फोटोग्राफ लेकर जानी है। और इसके बाद आपको कोई ऐसा उपकरण नहीं लेकर जाना है जिसके द्वारा आपको बाहर बिठा सकें या आपको एग्ज़ाम देने के लिए एंट्री ना कर पाएँ, ठीक है। तो ये सारी जानकारी आप पढ़ सकते हैं और इसके बाद एग्ज़ाम में शामिल हो सकते हैं। सो, कैसे आपको एडमिट कार्ड चेक करना है मैंने आपको दोनों ऑप्शंस बता दिया है। I hope कि आपको ये जानकारी गाइस अच्छी लगी होगी। ये वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। ओके गाइस, हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।